हेलो एवरिवन, आज हम डिसकस करने वाले हैं, अगर आप दिली उनिवर्सिटीज में, बियो ओनर्स पॉलिटिकल साइंस में अडिमीशन लेना चाहते हैं, तो क्या इलिजिबिलिटी क्राइटियरिया है, यह हम इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं, तो देखिए यहां प यानि आपको एक लैंगविज सेलेक्ट करनी है, लिस्ट ए से, लिस्ट ए में सारी लैंगविज मेंशन है, आप उसमें से कोई भी एक लैंगविज दे देजी, अभी मैं आपको लैंगविज दिखाने वाला हूँ, उसके बाद, एनी टू सब्जेक्ट फ्रम और दो पॉलिटिकल साइंस का एंट्रेंस टेस्ट दे सकते हैं चलिए मैं आपको लिस्ट दिखाता हूं ताकि आपको इसली समझ आ जाए कि मतलब लिस्ट बीवन लिस्ट यह है क्या उसके हिसाब से फिर आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन से पेपर में अप्पीयर होना है और कौन से में नहीं अब यहाँ पे देखिए लिस्ट य में आपको कोई भी एक लैंग्विजग करना है कोई भी एक लैंग्विज आपको छूस करना है हिंदी इटेलिय इसके बाद आपको करना है लिस्ट बीवन से दो सब्जेक्ट आपको चूज करने यहां से लिस्ट बीवन से दो सब्जेक्ट आपको चूज करने दूसरा क्राइटेरिया इसके यह सारे criteria एक साथ fulfill होने चीए फिर प्लस एक subject और चूज़ करना है वो आप list B1 से भी choose कर सकते हैं और list B2 से भी choose कर सकते हैं थर्ड ये चाहे तो आप list B1 से एक और subject choose कर लिजेगा तो आपके list B1 से तीन subject हो जाएंगे अदर्वाइस आप list B2 से choose कर जेगा तो एक language दो list B1 और एक list B2 तो ये है आपका जोए बी honors political science में admissions लेने के लिए eligibility criteria छीक है थैंक्यू